नमस्कार, INBCN NEWS के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। भोपाल में हुई गैस त्रासदी के कारण हजारों लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। भोपाल के यूनियन कार्बाइड प्लांट से मिथाइल आर्सेनेट के गैस का रिसाव हुआ था। उन लोगों को सम्मान देने और याद करने के लिए हर वर्ष भारत में 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य औद्योगिक आपदा प्रबंधन और उसके नियंत्रण के लिए जागरूकता फैलाना है।
देश में हर साल 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य साल उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी में जान गंवाने वाले लोगों को याद करना है। इसके अलावा इस दिन वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के बारे में लोगों के बीच जागरूकता पैदा की जाती है। साथ ही देश में बढ़ते औद्योगिक प्रदूषण को नियंत्रण करने के उपायों के बारे में लोगों को बताया जाता है। भारत के राष्ट्रीय स्वास्थ्य पोर्टल के मुताबिक वायु प्रदूषण से दुनिया भर में हर साल करीब 70 लाख लोगों की मौत होती है। पोर्टल के अनुसार स्थिति इतनी दयनीय है कि 10 में से 9 लोगों को सांस लेने के लिए शुद्ध हवा भी नहीं मिलती। वायु में मौजूद प्रदूषक हवा के जरिए शरीर में प्रवेश करते हैं और फेफड़े, मस्तिष्क एवं हृदय को नुकसान पहुंचाते हैं। ओजोन परत में छेद के लिए वायु प्रदूषण को ही जिम्मेदार बताया जाता है। कारखानों एवं फैक्ट्रियों से निकलने वाला कार्बन उत्सर्जन वायु प्रदूषण के स्तर को दिनों दिन बढ़ाता जा रहा है। इसकी वजह से जलवायु परिवर्तन की विभिन्न चुनौतियां दुनिया के सामने खड़ी हो गई है। जलवायु परिवर्तन पर नियंत्रण लाने के लिए दुनिया भर के देश वैश्विक उपाय कर रहे हैं।
हिंदी साहित्य के महान लेखक अमृतलाल नागर की पुत्री अचला नागर को बचपन से ही लिखने पढ़ने का शौक था। उनका आज ही के दिन 2 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लखनऊ में जन्म हुआ था। उनकी माता का नाम प्रतिभा देवी था। पिता उन्हें बिट्टू कहकर बुलाते थे। उन्होंने बीएससी, एमए और पीएचडी की शिक्षा प्राप्त की।
निकाह और बागवान जैसी कई हिट फिल्मों के स्क्रिप्ट लिख चुकी लेखिका और साहित्यकार डॉक्टर अचला नागर का जन्म बेशक लखनऊ में हुआ था, लेकिन ब्रज की माटी उन्हें बहुत प्यारी है। आगरा उनका प्रिय शहर है। यहाँ लंबे समय तक रही अपनी लेखनी को धार दी, रंगमंच में हाथ आजमाए और मुंबई को अपनी कर्मभूमि बनाया। उनकी शादी मथुरा में हुई थी। हिंदी साहित्य के महान लेखक अमृतलाल नागर की पुत्री अचला नागर को बचपन से ही लिखने पढ़ने का शौक था। उनका जन्म 2 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लखनऊ में हुआ था। उनकी माता का नाम प्रतिभा देवी था। पिता उन्हें बिट्टू कहकर बुलाते थे। उन्होंने बीएससी, एमए और पीएचडी की शिक्षा प्राप्त की। कहानी संग्रह नायक खलनायक, बोल मेरी मछली, संस्मरण, बाबूजी बेटाजी एंड कंपनी उनकी काफी चर्चित पुस्तकें हैं। साल उन्नीस की सुपरहिट फिल्म निकाह, आखिर क्यों, बागबान, बाबुल, ईश्वर, मेरा पति सिर्फ मेरा है, निगाहें, नगीना, सदा सुहागिन जैसी अनेकों फिल्मों की उन्होंने कहानी और पटकथा लिखी।
हिंदी सिनेमा में जहां आज कॉमेडी के नाम पर कई बार अश्लीलता दर्शकों के सामने परोस दी जाती है, तो वही एक दौर ऐसा भी था जब कॉमेडियन सिर्फ अपने लाजवाब अभिनय और ज़बरदस्त टाइमिंग के चलते ही दर्शकों को हंसा हंसा कर लोटपोट कर देते थे। हिंदी फिल्मों में जब भी कॉमेडी की बात होती है तो कुछ हास्य अभिनेताओं के नाम फौरन जुबान पर आ जाते हैं, जिन्होंने अपने अभिनय से दर्शकों का लंबे समय तक मनोरंजन किया था। ऐसे ही एक हास्य अभिनेता थे देवेंद्र वर्मा, जिन्हें लोगों ने अंगूर के बहादुर के रूप में बहुत पसंद किया। आज ही के दिन 2 दिसंबर 2014 को उनका निधन हुआ था।
देवेंद्र वर्मा की पढ़ाई लिखाई पुणे में ही हुई थी। खबरों की माने तो देवेंद्र वर्मा को बचपन से ही एक्टर बनने का शौक था, लेकिन उनके माता-पिता चाहते थे कि वह लॉ करे। इसी कश्मकश में देवेंद्र ने लॉ कॉलेज में एडमिशन तो ले लिया, लेकिन वकालत की पढ़ाई से जल्द ही उनका मन उचट गया था। बताते हैं कि देवेंद्र जी थिएटर करते थे और वह अक्सर स्टूडियो के चक्कर लगाते रहते थे। धीरे धीरे समय बीता और 1961 में देवेंद्र जी की मुलाकात हुई अपने समय के मशहूर फिल्म मेकर बी आर चोपड़ा से। चोपड़ा साहब उन दिनों फिल्म धर्मपुत्र बनाने वाले थे, जिसे उनके भाई यश चोपड़ा ही डायरेक्ट कर रहे थे। बी आर चोपड़ा को देवेंद्र वर्मा जम गए। यही उनके करियर का टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। देवेंद्र वर्मा ने कई हिट फिल्में जैसे अंगूर, अंदाज अपना अपना, खट्टा मीठा सहित कई रीजनल फिल्म्स में काम किया है। वहीं देवेंद्र वर्मा ने 1971 में फिल्म नादान से बतौर डायरेक्टर इंडस्ट्री में नई पारी खेली। बता दें कि देवेंद्र ने 5 फिल्में प्रोड्यूस की है और 4 फिल्में डायरेक्ट की है। हालांकि 2 दिसंबर 2014 को उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया।
BCN NEWS के दिन विशेष कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।